कभी अगर बनना हो तो बाज बनना, लेकिन कभी तोता मत बनना। तोता बोलता तो बहुत है, लेकिन ज़्यादा ऊंचाई तक नहीं उड़ सकता। बाज बोलता बहुत कम है, लेकिन सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर उड़ता है और बाकी पंछियों का राजा होता है एक बाज। आज मैं आपको ऐसे पाँच पॉइंट्स बताऊँगा जो हर इंसान को बाज से सीखने चाहिए। लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग है इन पाँच पॉइंट्स में। पॉइंट नंबर एक, eagle फ्लाई अलोन। बाज अकेला उड़ता है और बाकी पंछियों के मुकाबले सबसे ऊंचाई पर उड़ता है। बाज अकेला उड़ेगा, लेकिन कभी भी चिड़िया और छोटे पक्षियों के साथ नहीं उड़ेगा। बाज हमेशा या तो एक बाज के साथ उड़ता है या फिर अकेला उड़ता है। और इससे हमें यह सीख मिलती है कि छोटी सोच वाले लोगों से हमेशा दूर रहो और अकेले रहो, क्योंकि यही वो समय है जब खुद को जगाने का असली मौका मिलता है। पॉइंट नंबर दो, बाज का विजन बहुत क्लियर होता है और बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग होता है। बाज अपने शिकार को पाँच किलोमीटर दूर से ही देख लेता है और एक बार जब वह अपने लक्ष्य को देख लेता है, तब रास्ते में कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आए, वो अपने लक्ष्य को हासिल करके ही दम लेता है। इससे भी हमें एक बहुत बड़ी सीख मिलती है कि अपना विजन क्लियर रखो और उसे हासिल करने में फिर चाहे कितनी भी मुश्किल क्यों ना आए, पीछे मत हटो उस बाज की तरह। पॉइंट नंबर तीन, बाज कभी भी मरे हुए जानवर को नहीं खाता, वो हमेशा ज़िंदा शिकार करता है। और इससे हमें यह सीख मिलती है कि जो हमारा पास्ट है वो मर चुका है, तो अपने उन मरे हुए सड़े हुए थॉट्स पर ध्यान मत दो और अपनी आने वाली ताजी फ्रेश ज़िंदगी पर ध्यान लगाओ। अपने पास्ट की पुरानी यादें जो तुम्हें तंग कर रही हैं, उन्हें वहीं रहने दो जहाँ पर उनकी जगह है। और तुम्हारे पास्ट की जगह है तुम्हारे पास्ट में, उसे वर्तमान में जगह मत दो, क्योंकि तुम्हारा पास्ट एक बार तुम्हारे प्रेजेंट में आ गया तो तुम्हारा पास्ट तुम्हें कभी प्रेजेंट में नहीं रहने देगा। पास्ट में तुम्हारे साथ कितना भी बुरा क्यों ना हुआ हो, वो सब यादें, वो सब थॉट्स मर चुके हैं। और उस बाज की तरह बनो जो कभी भी मरी हुई चीज़ों को नहीं खाता। पॉइंट नंबर चार, जब आगे तूफ़ान आते हैं तो बाज बहुत एक्साइटेड हो जाता है। जब बारिश होती है तो सारे पंछी छिप कर बैठ जाते हैं, लेकिन बाज को बड़ा मज़ा आता है। जब तेज हवाएँ चलती हैं तो बाज उन हवाओं के सहारे और तेज़ी से ऊपर की ओर उड़ता है और ऊपर उड़ते उड़ते इतना ऊपर उड़ जाता है कि बादलों से भी ऊपर पहुँच जाता है। और इससे भी एक बहुत बड़ी सीख मिलती है कि जब हमारे जीवन में मुसीबतें आए तो उन मुसीबतों में मज़ा ढूंढो। और नेपोलियन हिल ने एक बार कहा था कि हर एक बड़ी चुनौती अपने साथ एक बहुत बड़ा अवसर लेकर आती है, तो उस बाज की तरह तुम भी अपने अवसर को पहचानो। और जिस दिन तुमने अपने अवसरों को पहचान लिया तो सारी मुश्किलें तुम्हारे नीचे होंगी और तुम उन मुश्किलों के ऊपर होंगे। नंबर पांच, बाज अपने घोंसले में से हमेशा सॉफ्ट घास को निकाल देता है ताकि बाज का जो बच्चा होता है वो उसमें कंफर्टेबल ना हो सके, क्योंकि वह घोंसले में कंफर्टेबल हो गया तो वह वहीं रहना पसंद करेगा। लेकिन बाज ऐसा कभी नहीं होने देता। बाज एक पंछी है और उसे ये बात पता है कि there is not growth in comfort zone. लेकिन हम तो इंसान है ना, और इंसान होने के बावजूद भी कई सारे लोग इस बात को समझते ही नहीं। आप जितना ज़्यादा कंफर्ट जोन में रहोगे, आपकी लाइफ आने वाले टाइम में उतनी ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाए।